एक समय की बात है, जंगल के पास एक लकड़हारा रहता था। वो जंगल में लकड़ी इकट्ठा करता था और उन्हें पास के बाजार में बेचता था, जिससे उसे कुछ पैसों मिल जाते था। इससे उसका परिवार ठीक से चल रहा था। एक दिन की बात है, वो एक पेड़ काट रहा था, तभी हुआ ये कि गलती से उसकी कुल्हाड़ी पास की एक नदी में गिर गई। नदी बहुत ज़्यादा गहरी थी और वास्तव में तेज़ी से बह रही थी। उसने बहुत प्रयत्न किया अपने कुल्हाड़ी को खोजने की, लेकिन उसे वो वहाँ नहीं मिली। अब उसे लगा कि उसने कुल्हाड़ी खो दी है। वही दुखी होकर वो नदी के किनारे बैठकर रोने लगा, क्योंकि इसी से ही उसका घर चलता था। उसके रोने की आवाज़ सुनकर तभी नदी से एक परी सामने आई और उस लकड़हारे से पूछा कि क्या हुआ। लकड़हारा ने उन्हें अपनी दुखद कहानी बताई। ये सुनकर परी को उस लकड़हारे के ऊपर दया आई और उसने उसकी मेहनत और सच्चाई देखकर उसकी मदद करने की पेशकश की। तभी वो नदी के अंदर गई और एक सुनहरी कुल्हाड़ी वापस लाए, लेकिन लकड़हारे ने कहा कि यह उसकी नहीं है। ये सुनकर वो फिर से नदी में गई और अब की बार वो चांदी की कुल्हाड़ी लेकर वापस आए, लेकिन इस बार भी लकड़हारे ने कहा कि ये कुल्हाड़ी भी उसकी नहीं है। अब परी फिर नदी में गई और अब की बार वो एक लोहे की कुल्हाड़ी के साथ वापस आए। लोहे की कुल्हाड़ी देखकर लकड़हारा मुस्कुराया और कहा कि यही उसकी कुल्हाड़ी है। परी ने लकड़हारे की ईमानदारी से प्रभावित होकर उसे सोने और चांदी की दोनों कुल्हाड़ियों को भेंट किया। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि ईमानदारी सर्वोत्तम नीति है। दोस्तों, कहानी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।